मनोरंजन जगत की जो कमाई का मुख्य अस्रोत होता है वो होता है दर्सकों की अच्छी मोजोदगी लेकिन पिछले हपते लॉंच हुई कार्थिकारेन और कृति सेनन के फिल्म लुकाचिपी रिलीज के एक हपते के बाद भी लगबग 50 करोन के आसपास ही बिजनस कर पाई है अपने रिलीज के आठवे दिन भी लुकाचिपी का क्लेक्शन बॉक्स आफिस पर लगबग ठीक ठाक रहा सुकुरवार को रिलीज हुई थी और कैप्टन मॉर्वल ने इस फिल्म की कमाई को प्रभावित किया था कार्तिकार्यन और कृति सेनन के फिल्म लुकाचिपी अपनी अभी रिलीज होने के एक हफ्ते बाद भी 50 करोन पास पार करने के बाद सुकुरवार को धीमी पड़ गई है और कमाई अब लगबग 56 करोन के आसपास रह गई है लक्षमड उतेकर के निर्देशन में बनी 25 करोन 74 रुपए हो गई है लुकाचिपी ने पहले दिन 8 करोन 1 रुपए का कलेक्शन किया था फिल्म ने ओपनिंग वीकेंड में 32 करोन 13 रुपए का कलेक्शन किया फिल्म के कलेक्शन अच्छे चल रहे थे लेकिन इस सुक्रवार को रिलीज होई कैप्टन मौरवल ने इस उनके साथ पंकस्त्रिपाठी विने पाठक और अपार सक्ति खुनाना भी है फिल्म में क्रिती का रोल मथुरा की लड़की का है जो पढ़ने के लिए दिल ली जाती है और वापस आने के बाद उसके लिए एक नई कहानी सुरू हो जाती है कार्थिक को गॉलियर के लड़क इस फिल्म को देशबर में 2100 और विदेशों में 407 स्क्रिंस पर रिलीज किया गया है थोड़ी सी दिक्कत कैप्टन मॉर्वल के आने के बाद हुई है इस फिल्म की लेकिन इससे पहले यह फिल्म ठीक ठाक कंडिशन में चल रही थी और बॉक्स ऑफिस पर लगतार धमाल कि एक्टिंग की प्रसंसा दर्सक जिरूब कर रहे हैं लेकिन देखना है कि अन्तदा कितने करोण रुपए का बिजनेस कर पाती है कृति सेनन और कार्तिकारियन की एल्लो का चिपी